कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से मिली सीख के बाद अब प्रदेश की कमलनाथ सरकार के मंत्रियों ने भी जनता के लिए दरवाजे खोल दिए हैं। MP News से खास बातचीत में मंत्री तुलसी राम सिलावट ने बताया कि हमने तो जनता के लिए केवल दरवाजे ही नहीं बल्कि दिल भी खोल दिया है। देखिए MP News की एक खास रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार में स्वास्थ्य मंत्री श्री तुलसीराम सिलावट जी लगातार प्रदेश के अलग अलग जिलों के दौरे कर रहे हैं और स्वास्थ्य सुविधाएं आम जनता को सरलता से, सहजता से मुहैया हो पाए, इस दिशा में वो कदम बढ़ा रहे हैं। आज कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी कहा है कि मंत्री अपने दरवाजे खोल लें। ऐसे में उनका क्या सोचना है, सीधी बात करते हैं। माननीय मंत्री जी, क्या कहेंगे आप, किस तरह से आप कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी जी के इस भाषण को लेते हैं और क्या कहना चाहेंगे?
तो अभी अभी एक तो सबसे पहले आज मध्य प्रदेश का ऐतिहासिक दिन है। मेरा मध्य प्रदेश सत्तर प्रतिशत ग्रामीण अंचल में बसता है। कांग्रेस ने एक वचन पत्र हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी के नेतृत्व में तैयार किया था। उसमें हम लोगों ने कहा था कि मध्य प्रदेश में किसानों की सरकार बन जाएगी, कांग्रेस की सरकार बन जाएगी तो 10 दिन में हम किसानों का 2 लाख रुपए का कर्ज माफ करेंगे, बिजली के बिल हाफ करेंगे, युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देंगे। हम सौभाग्यशाली हैं। सम्माननीय हमारे ओजस्वी मुख्यमंत्री कमलनाथ जी, जिन्होंने 45 दिन निरंतर काम कर कर आज उन्होंने ये दर्शा दिया है कि जिस समय शपथ लेने के बाद 10 दिन का वादा किया था, वो 10 घंटे भी इंतजार नहीं किया। उन्होंने पहले घंटे में किसानों के लिए हस्ताक्षर किए और आज उसी के लिए हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष मुख्यमंत्री कमलनाथ जी, देश के अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव, देश के पूर्व केंद्रीय मंत्री परम श्रद्धेय Jyotiraditya scindia जी, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह जी, अरुण यादव जी, राहुल भैया, कांतिलाल भूरिया जी, पचौरी जी, कांग्रेस के सारे वरिष्ठ नेता, पूरा मंत्रिमंडल, सारे विधायक आज आभार देने, जिन्होंने जिनके कारण सरकार बनी, जिन लोगों को कर लाखों किसानों को कर्ज मुक्ति का लाभ मिलने वाला है, उसके लिए हम लोगों ने आभार व्यक्त किया था। हमारे खुद के राष्ट्रीय अध्यक्ष आए थे, इसलिए हम सब आज मध्य प्रदेश के सभी लोग आभारी हैं और बधाई जिनके कारण सरकार बनी।
राहुल जी ने कहा है कि दरवाजे खुले रखें, मुख्यमंत्री भी और मंत्री भी, तो क्या आपके द्वार द्वार खुले हुए हैं?
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी ने जो हमें निर्देश दिए हैं, उनके आदेश हमारे लिए सर्वोधार है। हमने दरवाजे भी खोल के रखे हैं, दिल भी खोल के रखे हैं और दिल और दिमाग दोनों खुले रखे हैं कि मेरे अन्नदाताओं की, कांग्रेस के उन योद्धाओं की, जो कांग्रेस की बुनियाद है, कांग्रेस की रीढ़ की हड्डी है, जिनके कारण मध्य प्रदेश में सरकार बनी, जिनके कारण मैं विधायक बना, जिनके कारण मैं मंत्री बना, उनके हर दुख हर सुख में उनका साथ था, साथ हूँ, साथ रहूँगा। उनके लिए दरवाजे नहीं, हर चीज़ खुली है।
अभी आप दौरे कर रहे हैं, लगातार सरकारी अस्पतालों में जा रहे हैं, वहाँ की व्यवस्थाओं को दुरुस्त कर रहे हैं। आने वाले दिनों में क्या प्राथमिकता होगी? क्या बड़े लेवल पर सर्जरी भी करने वाले हैं? क्योंकि कई गांव ऐसे जहां पर सरकारी डॉक्टर्स नहीं पहुंच पाते हैं।
नहीं, नहीं, आप जानते हैं ये स्वास्थ्य विभाग हमारा मध्य प्रदेश सरकार का जो है, जिसमें जिला अस्पताल आता है, सिविल अस्पताल आता है, स्वास्थ्य केंद्र, उप स्वास्थ्य केंद्र और डिस्पेंसरी आती है। मैं आपके माध्यम से इन शासकीय अस्पतालों में हमारे समाज का वो तबका इलाज के लिए आता है कि जो शोषित है, पीड़ित है, गरीब है, मध्यम वर्ग का है, तो मध्य प्रदेश सरकार की ये आवश्यकता है स्वास्थ्य विभाग की, जो हमारे जिला अस्पताल में किसी भी शासकीय अस्पताल में आता है उसको समय पे इलाज मिले, समय पे दवा मिले, समय पे डॉक्टर मिले, समय पे दवाई मिले। और हमारा ये संकल्प है कि उसके साथ आचरण भी अच्छा हो, व्यवहार भी अच्छा हो, ये मेरा संकल्प है।
एक आखिरी सवाल राजनीतिक सवाल है। राजनीति में नई पीढ़ी आ रही है, नए नौजवान आ रहे हैं, आपके सुपुत्र नीतीश सिलावट जी का भी नाम चल रहा है कि वो आने वाले समय में लोकसभा चुनाव लड़ सकते हैं, इस बातों में कितनी सत्यता है?
ये आप जानते हैं, ये परिवर्तन हमारा प्रगति का नियम है। युवा शक्ति राष्ट्र में हो, प्रदेश में हो, यही परिवर्तन की बुनियाद है। और मेरा बेटा राजनीति में आता है तो उसका स्वागत करूंगा, उसमें इतनी क्षमता होगी, वो चुनाव लड़ेगा तो पूरी ताकत से पूरी कांग्रेस के बैनर पे लड़ेगा, राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी के नेतृत्व में ही लड़ेगा। कमलनाथ
Jyotiraditya scindia जी का आशीर्वाद मिलेगा।
ये पूरी कांग्रेस का नहीं, और Jyotiraditya scindia जी कांग्रेस के साथ हमारे परिवार के मुखिया भी हैं, उनके साथ पूरे कांग्रेस का आशीर्वाद मिलेगा, पूरे कार्यकर्ताओं को मिलेगा, विधायकों का मिलेगा, पूर्व विधायकों को मिलेगा, सबके आशीर्वाद से ही वो आगे बढ़ेगा।
कर्मभूमि ujjain होगी, राजा महाकाल की नगरी।
देखो, आप जानते हो कर्मभूमि अभी मेरी indore के साथ पूरी मध्य प्रदेश है। ujjain से मैं लोकसभा लड़ा हूँ तो वो मेरी विधानसभा से लगी हुई है, तो वो कर्मभूमि महाकाल की है। तो मैं अपना सौभाग्य समूह समझूंगा कि मैं ujjain नगरी की कोई सेवा कर पाऊँ।
चलिए, तो ये थे मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री श्री तुलसी सिलावट जी, जो कि बेबाक अंदाज में अपनी बात रख रहे थे, जहां एक और उनकी प्राथमिकता है कि मध्य प्रदेश में सरकारी स्वास्थ्य सुविधाएं जो हैं बेहतर हो जाएं, वहीं दूसरी तरफ वो अपनी सरकार के जो तमाम वचन हैं उसे पूरा करने की दिशा में लगातार कदम बढ़ा रहे हैं। फिलहाल राजधानी भोपाल से कैमरा पर्सन अरुण यादव के साथ Mahendra Singh, MP news, Bhopal.